आज मैं बताने वाला हूं जो स्ट्रक्चर वर्क में जो भी वर्क होता है हमारा, चाहे वो ब्रिक वर्क हो, स्टोन वर्क हो, फ्लोरिंग वर्क हो, पीसीसी वर्क हो, किसी भी प्रकार के अगर हमारा वर्क है सिविल वर्क में, स्ट्रक्चर वर्क में, तो उसका curing कितना करना है, मतलब curing कितना रेंज। देखो curing सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। जो स्टैंड curing दे सकता है वो कोई भी चीज़ नहीं दे सकता। 35% जो रिजल्ट आती है हमारा, 35 to 40% कहा जा सकता है, वो हमारे curing से आते हैं। ठीक है, अगर आपने ब्रिक वर्क कर दिया, अगर आपने उसका curing नहीं किया तो उसका रिजल्ट जीरो है, उसकी स्ट्रेंथ जीरो है। अगर आपने आरसीसी स्लैब कर दिया, किसी भी प्रकार के आरसीसी स्लैब किया है या पीसीसी किया, अगर आपने curing नहीं किया तो उसकी रिजल्ट जीरो है। तो curing बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। अगर आप क्लाइंट हो या as a fresher civil engineer हो, अगर आप as a fresher civil engineer हो तो ये सब आपको टर्म्स आनी चाहिए, कितने दिन पे कौन सी curing होनी चाहिए और कितने कितने दिन पे curing होनी चाहिए, राइट। तो आज हम इसी टॉपिक पे आप सभी से बात करेंगे कि curing कितने दिन मिनिमम रिक्वायर्ड है एज पर स्ट्रक्चर, राइट। तो चलो हम स्टार्ट कर लेते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हम। अब बात आती है curing की। curing फॉर स्ट्रक्चर या आरसीसी वर्क, स्ट्रक्चर या RCC work, curing for structure या RCC work, minimum required days, minimum required days, minimum required days. कहने का मतलब यह है कि curing अगर हम आरसीसी या स्ट्रक्चर के लिए हम अगर स्ट्रक्चर वर्क हम कर रहे हैं तो उसके लिए curing कितना दिन की रिक्वायर्ड होगी, राइट। सबसे पहले हम पीसीसी वर्क की बात कर लेते हैं, ठीक है। एक नंबर जो आता है मेरा पीसीसी वर्क। पीसीसी का फुल फॉर्म क्या होता है, आरसीसी क्या होता है, अभी हम बता रहे हैं। जो पीसीसी का जो है 14 days, minimum 14 days, minimum 40 days. PCC का मतलब होता है plain cement concrete, right. Plain cement concrete जिसमें स्टील यूज नहीं होगा, सिर्फ आपका एग्रीगेट जो आप हिंदी में रोड़ी कर सकते हो, अगर आप यूज कर रहे हो उसके साथ डस्ट यूज कर रहे हो, उसमें तीन चीज का ही मात्रा होगा, सीमेंट होगा और रोड़ी होगा और उसमें सैंड होगा। सैंड का मतलब बालू कर सकते हो आप गांव की लैंग्वेज में, राइट। तो Flooring work क्या आता है? फ्लोरिंग वर्क, तो मिनिमम 10 डेज, कितना? मिनिमम 10 डेज, ठीक है। अभी हम एक बार इसको गाइडलाइंस करके आपको दिखा देंगे, ठीक है। मिनिमम सी वर्क, आरसीसी वर्क, तो ये भी मिनिमम 10 डेज, ठीक है। अब फोर्थ नंबर पे जो हमारा आता है plastering and pointing work, plastering and pointing work, pointing work, तो इसका कितना दिन होनी चाहिए? As per site 7 days minimum required, ठीक है। प्लास्टिंग एंड पॉइंटिंग वर्क का। अब ब्रिक वर्क और स्टोन वर्क की बात कर लेते हैं। Brick work and stone work, stone work, ये भी हमें मिनिमम 7 डेज करना ही है। तो चलो हम अभी बात कर लेते हैं, ये चार टॉपिक ऐसी पांच टॉपिक है हमारे पास जो कि पीसीसी वर्क के लिए हम 14 डेज मिनिमम curing करेंगे। curing मतलब होता तराई, जो पाइप के फोर्स से हम जैसे किसी भी फर्श से, जैसे कोई वॉल है हमारा, वॉल पे प्लास्टर हुई है, अगर हम उसका curing करेंगे तो उसको हम curing कैसे करते हैं? पाइप के प्रेशर से हम curing करते हैं, ठीक है। वो कितना दिन पीसीसी वर्क आपने किया है, चाहे वो प्लेन सरफेस पे हो, चाहे वॉल पे हो, कहीं पे भी हो, अगर पीसी वर्क आपका हुआ है वो 14 डेज मिनिमम आप एज पर साइट कराओगे, ठीक है। दूसरी आपकी फ्लोरिंग होता है, जो फ्लोरिंग का मतलब क्या है, फ्लोरिंग जो भी फ्लोरिंग आपने किया है उसका आपको करना है 10 डेज, कितना करना है? 10 days, right. RCC work, RCC work का मतलब होता है रीइंफोर्स सीमेंट concrete, राइट, जिसमें स्टील भी यूज हुआ है, एग्रीगेट यूज हुआ है, सैंड यूज हुआ है, ये सारी चीज को अगर हम मिक्स कर देते हैं एज पर साइट तो बन जाता है आरसीसी रीइंफोर्स सीमेंट concrete. जो आरसीसी का मतलब क्या, रीइंफोर्समेंट, जैसे मेरा जगह थी स्लैब की कास्ट हुआ है वगैरह वगैरह जो भी है, जो उसका curing, देखो स्लैब की curing तो अलग अलग तरीके से, अगर आप उसको अच्छे तरह से पॉन्डिंग की तरह करने का मतलब ये है हमारा कि ब्रिक की रंगत लगा के चारों तरफ से अगर पानी भर देते तो बेस्ट तरीका तो वो है, लेकिन उससे होता क्या कि आपके काम रुक जाते हैं। रुकने की वजह से हम लोग क्या करते हैं एज पर साइड, जैसे स्लैब कास्ट हुई तो अदर दूसरे दिन ही क्या करते हैं उसका रंगत लगाते हैं और उसमें हम पानी डालते हैं। लेकिन पानी डालने के भी तरीका होता है, क्योंकि हम दिन में 5 से 6 बार हम लोग क्या करते हैं, वो मतलब curing मतलब हल्की स्प्रे टाइप की करते हैं, स्प्रे करते हैं, जैसे सूख गया फिर स्प्रे करते हैं। तो उसमें क्या होता है, लेबर वगैरह भी काम कर लेते हैं और आपका कॉलम कास्ट फिर से स्टील वर्क और कॉलम कास्ट होना शुरू हो जाता है। और लेकिन बेस्ट तरीका तो वो है कि आप उसको एक पाउंड की तरह, मतलब एक तालाब की तरह बना के उसको अंदर आप पानी को स्टोर कीजिए और 10 डेज रखिए तो बेस्ट रिजल्ट आएगा, राइट। तो ये था आरसीसी वर्क की हमारी। अब प्लास्टर एंड पॉइंटिंग वर्क क्या होता है? प्लास्टर एंड पॉइंटिंग वर्क वो चीज है जो आपने देखा होगा कि ब्रिक के फेस पे हम प्लास्टर करते हैं तो वो प्लेन सरफेस हो जाता है। लेकिन पॉइंटिंग वर्क क्या होता है कि ब्रिक तो होता है, लेकिन सपोज करो कि ये ब्रिक हमारा, ये ब्रिक है, सपोज करो कि ये हमारा ब्रिक है, तो फिर दूसरी ब्रिक का लेयर यहां से स्टार्ट होती है, ठीक है। फिर इसी तरह से ब्रिक हमारा ऐसे बनता है, ऐसे बनता है। तो इसके बीच वाली जो मोटार है ना, सिर्फ इस मोटार को हम क्या करते हैं कि जो हमारे पास स्टील के रिंग होते हैं उसके थ्रू ऐसे ऐसे कर देते हैं और इसकी वर्क अच्छे से पॉइंटिंग कर देते हैं, मतलब पॉइंटिंग बनाते हैं। मतलब इस ब्रिक के फेस पे कोई भी सीमेंट प्लास्टर का नहीं रहेगा, सिर्फ ये पॉइंटिंग हम फील करते हैं अच्छे से, तो इसी को बोलते हैं पॉइंटिंग वर्क। इस पॉइंटिंग वर्क अगर हुआ है तो उसका भी आपको 7 डेज मिनिमम 7 डेज करनी है। ब्रिक वर्क और स्टोन वर्क, स्टोन वर्क में क्या है, जब भी आप फ्लोरिंग लगाते हो स्टोन वर्क में, तो वहां पे भी क्या होता है कि नीचे जो वाला पार्ट होता है हमारा उसमें भी मोटार सीमेंट की रेशियो होती है, मोटार सीमेंट रेशियो होती है। और ज्वाइंट पे भी जो होते हैं हम उसको ज्वाइंट फील करते हैं। जब आप curing और स्प्रे के थ्रू करोगे तो उसकी ज्वाइंट और दोनों मतलब दो स्टोन के बीच अगर जैसे भी फ्लोरिंग में किया तो उसकी बॉन्डिंग अच्छी होती है एक दूसरे की आपस, ठीक। जैसे कोई पत्थर में ज्वाइंट है फिर दूसरी ज्वाइंट है, तो अगर आप स्प्रे करोगे तो एक दूसरे के बीच क्या होगा, बॉन्डिंग होगा और उसकी रिजल्ट अच्छी आती है। तो आप भी ध्यान रखिए, ब्रिक वर्क या स्टोन वर्क किए हो तो आपको 7 डेज मिनिमम रिक्वायर्ड होगी ये वाटर की। और आपको पता ही कि वाटर कितना इंपॉर्टेंट है हर किसी के लिए। अगर कोई इंसान अगर पानी ना पिए तो बिना पानी के, तो पानी के बिना तो आप रह नहीं सकते, मतलब किसी भी रिक्वायर्ड में, क्योंकि पानी चाहिए, चाहे इंसान हो। उसी तरह से अगर हम ये वर्क करते हैं तो हमें पानी की रिक्वायर्ड होगी। जब तक आप पानी नहीं दोगे तो आपको अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा। क्योंकि काफी लंबी वीडियो बन चुकी है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि डेरिवेशन ऑफ स्टील का डेरिवेशन कैसे निकालते हैं, d square 1 square 6 t pi by 4 into d square, ये सब क्या चीज है हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। मिलते हैं, बाय।